नमस्कार, स्वागत है आपका INN24 पर और आपके साथ मैं हूं प्रीति सिंह। बढ़ते हैं खबरों की ओर।
भारतीय जनता युवा मोर्चा अध्यक्ष अविनाश श्रीवास्तव ने निगम सरकार पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हुए गांधी मैदान को गर्त में पहुंचाने का आरोप लगाया। शहर के प्रमुख मैदान में से एक, जो कि शहर के हृदय स्थल पर मौजूद है, हाता ग्राउंड, जिसे कुछ माह पूर्व ही नगर निगम जगदलपुर द्वारा एक बड़ी राशि का उपयोग कर कायाकल्प किया गया था, लेकिन गुणवत्ता विहीन कार्य ने इस मैदान की दुर्दशा बिगाड़ चुकी है। मैदान में जितने भी कार्य किए गए हैं वह नगर निगम के रखरखाव के अभाव में दम तोड़ चुकी है। मैदान पर बड़ी-बड़ी झाड़ियां और शराब की बोतलें चारों ओर बेतरतीब पड़ी हुई है। बस्तर जिले का एकमात्र टर्फ पिच जो कि ड्यूज बॉल हेतु उपयोग में लाया जाता है, लेकिन अब वह कीमती पिच भी उस मैदान में ढूंढने पर भी नहीं मिलेगी। पिच भी अब बड़े-बड़े घास और झाड़ियों से पट चुकी है। टर्फ पिच को खेल के उपयोग में लाए बिना ही वह विलुप्त हो गई। साफ सफाई के दौरान मौजूद भारतीय जनता युवा मोर्चा के जिला अध्यक्ष अविनाश श्रीवास्तव ने कहा कि जिस प्रकार से जगदलपुर के प्रमुख मैदान में से एक हाता ग्राउंड पर स्तरहीन कार्य किया गया है और मैदान के बनने के पश्चात उद्घाटन कर मुख्य गेट में ताला जड़ खिलाड़ियों को मासिक शुल्क का फरमान जारी कर युवा खिलाड़ियों को मैदान से कोसों दूर कर दिया गया। आज स्थिति ऐसी बन आई है कि मैदान के चारों ओर खिलाड़ी नहीं, बड़ी-बड़ी झाड़ियां घास-फूस के साथ शाम को मैदान के अंधेरों में नशेड़ी खेल रहे हैं। कांग्रेस सरकार के द्वारा निर्मित हाता ग्राउंड का मुख्य द्वार भी अब टूटने के कगार पर है। बाथरूम के नल भी उखड़ चुके हैं। मैदान की दुर्दशा बतलाती है कि मैदान में किस तरह से बड़ी राशियों का खुलेआम बंदरबाट किया गया है। सरकार ने इस मैदान को गर्त पर पहुंचा दिया है। हमारे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना ना भूलें।